क्लास 10 आले सग्वाल की बुक से गाईज नियू एडिशन से एक्सराइस थी सी का कोश्चन नमबर टी सो आपने स्रीवेस वाले सभी कोश्चन सौल कर ली होंगे अगर नहीं किया तो इस वीडियो के एंड में आपको प्लेलिस मिल थाएगी महां से आप सारे सुलेशन देख स भीति दो सुल्ट एंड में तो इसको आपको इसको अप्लाई करेंगे अल्जेब्रिक मेथाओं टी ओते हैं आपको मालूब है बाद से इसको सौल करना है इसको सौल करना है तो सौल करना है से नहीं करना, right? So guys, अगर आपको इस स्पेसिफाइ कर दिया जाए किसी भी कोशन में कि आपको कॉस माल्टिप्लिकेशन से करना है जरना आप उसी से ही करेंगे अधरवाइस आपको एजाम में मार्क साहन मिलेंगे So आईगे हम कोशन को short out कर लेते हैं first of all आपकी जो given equation होती है वो क्या होती है linear equation a1x plus b1y plus c1 equals to 0 and second जो होती है a2x plus b2y plus c2 equals to 0 guys मैंने आपको starting में जो first video थी उसने भी पूरा concept समझाया था and उससे अलग individually भी मैंने आपको substitution elimination cross multiplication सारे method बताया हुए individually with example so अगर आपको concept clear नहीं है तो महां से learning trick short learning trick भी मैंने आपको बताई हुए है last linear equation in two variable class and playlist मिल जाएगी महां पर सारी चीज़े आपको available है सारे तो solution available है and सारी chapter की पूरी आपको concept वहां पर clear किया गया है सारे solutions वहां पर आपको मिल जाएंगे okay so आप आई ये short method देख लेते हैं जो कि हम diagram के according सभी question में करते हैं मैं आपको diagram सही बताते हुए सारी चीज़े x y and 1 कोई भी formula का rectification नहीं करते हम लोग इसलिए हम लोग यहां पर learning trick जो है short learning trick वह use करेंगे ठीके सो यहां पर हम क्या रहते हैं starting में b1 b2 से starting करते हैं b1 b2 से ही ending करते हैं ठीके बीव के बाद क्या आता है c तो c1 c2 c तीनी वेरीबल है a b c तो यानिकि आप तीनी आपके real number है a b c तो c के बाद क्या आएगा a यानिकि a1 और a2 तीनी तो कोफिशेंट है x और y की a1 b1 और c1 a2 b2 और c2 राइट सो आप क्या करते हैं x के बाद में क्या आएगा आपका b1 c2 minus b2 c1 equals to y upon c1 a2 minus c2 a1 c1 a2 minus c2 a1 राइट सेम x के बाद में आता है b1 c2 minus b2 c1 ओके same 1 upon a1 b2 minus a2 a2 b1 ठीके so this is your formula by using the diagram and this is your short trick right clear है इस तरीके से हम पुरा x जो आपका formula है वो आपको मिल जाता है that means x की value क्या जाएगी x को इसके equal output करेंगे and फिर y को इसके equal output करेंगे तो x equals to क्या जाएगा b1 c2 minus b2 c1 जब equal put करेंगे तो यह उपर चला जाएगा upon a1 b2 minus a2 b1 same जब इन दोनों को put करेंगे equal तो यह उपर चला जाएगा तो y equals to c1 a2 minus c2 a1 upon a1 b2 minus a2 b1 यही है ना आपका formula यही आता है right so आई यह short out कर लेते हैं first of all जो आपके coefficient यह real number इनकी value put कर देते हैं a1 और a2 की value कितनी है भई 6 और 7 है value put कर देते हैं b1 b2 की value minus 5 minus 13 तो यहाँ भी put कर देते हैं minus 5 minus 13 c1 c2 की value minus 16 and यहाँ पर plus 10 right now value put करें जल्दी से तो आई यह put कर देते हैं x upon b1 c2 यानि की minus 5 into 10 minus b2 c1 तो minus 13 into minus 16 equals to y upon c1 a2 minus 16 into 7 minus c2 a1 तो 10 into 6 equals to 1 upon a1 b2 यानि की 6 into minus 13 minus 7 into minus 5 so value put कर दें cross check जरूर कर लीजेगा b1 की value b1 c2 की value minus 5 or 10 minus minus 13 or minus 16 minus 16 or 7 minus 10 into 6 6 into minus 13 7 into minus 5 तो भाई हमारी value तो सही put हो गई तो यह हम solve कर लेते हैं इसको तो आई यह solve करते हैं तो एक्स अपॉन 10 5 जा 50 तो माइनस 50 माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा और यहां पर प्लस माइनस माइनस आएगा राइट तो 16 की तो हम 13 में multiply करेंगे 16 की 13 में multiply कर लीजे ठीक है तो हम सबसे पहले किसी कर लेते है 16 की कि 6 इस एक इतना होता है इस 48 होता है ना वन की करेंगे तो 16 तो 8 10 208 यानि कि जब हमने multiply की तो कितना आ गया हमारा 208 आ गया 16 थीज़ा 48 and 1 की करेंगे जब हम यहाँ पर तो आपका 16 आ गया तो यानि कि हमने add कर दिये तो 208 आ गया तो यहां से क्या आ गया आपका 208 equals to y upon 16 7 जा अब आपको सभी students को 16 के table याद है yes याद है बट अगर किसी भी student को याद नहीं है so guys मैंने आपको simple से trick बताई हुए है कि 16 7 की multiply करनी है ठीक है तो 6 7 से कितना होता है 42 and 7 बंज़ 7 तो यह जो last के digit लेंगे and इसको सब multiply कर देंगे और इसको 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 multiply कर देंगे और इसको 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 तो यह जो trick है यह multiplication की बहुत must है ज़रूर देख लीजएगा वो video हमेशा आपके काम आने वाली है now equals to 1 upon 13 6 78 minus 78 अगर 13 की table भी आती है तो guys इस तरह किसे कर लेंजएगा आईए वो भी मैं आपको बता देते हूँ 6 से multiply करेंगे 6 3 is 18 6 1 is 6 so last check digit yes में जाके add 78 यह आया ना तो हमने भी तो वही रखा तो वही आता है guys now minus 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 plus हो जाएगा 5 7 is a 35 ठीक है so एक बार sign फिर से check कर लेते हैं minus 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 plus and plus minus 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 and minus minus plus तो भी हमारे sign तो ठीक है ठीक है तो आगे solve कर लेते हैं so 1 upon minus 50 and minus 208 x upon करेंगे तो 8 5 and 2 equals to y upon guys यह जो minus 12 और 60 add कर लीजे 112 और 60 2 7 और 1 यानि की 172 sign किसका आएगा minus का आएगा और यहां पर भी sign minus के आएगा कि दोनों sign किसके हैं minus के है right now equals to 1 upon minus 78 और plus 35 so plus minus minus हो जाएगा that means 78 में से 35 minus करेंगे 8 में से 5 गया 3 and 7 में से 3 गया आपा कितना आ जाएगा 4 आ जाएगा ठीके लेकिन बड़ी वेली कौन सी है minus 78 है that means minus 43 आ जाएगा right clear है इतना समझा गया minus minus plus किया तो हमारा 258 आ गया इहां पर plus किया तो हमारा 172 आ गया and इहां पर plus minus minus किया तो minus 43 आ गया now अब इसको इसके equal लग देंगे that means x upon minus 258 equals to 1 upon minus 43 now x equals to minus 258 upon minus 53 minus से minus कैंसर अब गयाज हमें सॉल्व करना है तो 3 के टेबल में देखते हैं कि 8 कितने टाइम साय है last is it 6 x 18 3 x 18 होता है तो 43 की हम 6 time multiply करके देख लेते हैं 43 6 आ 6 3 आ 18 6 4 आ 24 and 125 तो याने कि कट हो गया यह तो वारेव तो यह तो cancel हो गया that means x की value आपकी 6 आ गई right है नस ओईजी now y को equal put कर देते हैं that means y upon minus 172 equals to 1 upon minus 43 to y equals to minus 172 upon minus 43 3 तो minus से minus cancel अब 3 के टेबल में देखे कि किसके लास्ट में 2 आता है 3 for the 12 होता है ठीक है तो 43 की 4 में multiply करता है 4 3 the 12 4 for the 16 172 तो याने कि 48 सी 4 जा कितना हो गया 172 तो it means y की value आपकी आ गई 4 hence x की value आपकी 6 आ गई और y की value आपकी क्या आ गई 4 आ गई so this is your solution so right समझ आगे ना गाई अगर आपको समझ आगे तो वीडियो लाइक कर दीजें comment कर दीजें मुझे समझ आ गया so this is your short learning trick means आप किस तरीके से question को solve करेंगे कैसे आपको करके दिखाना है आपको ratification नहीं दिखाना formula का अगर आपने इस तरीके से question solve करके दिखाया ना डाइक्जाम के तू तो 100% full and full marks आपको मिलने वाले हैं और इस तरीके से cross check करके sign को अगर आप solve कर देंगे तो बिल्कुल accurate answer सही आने वाला है ओकी समझ आगे ना तो समझ आगे जल्दी से अपने friends को share कीजिए and channel के साथ में से जोड़ जाईए क्योंकि हम लोग अच्छे से study करने वाले हैं with fun and mercy के साथ भी हम अच्छे से study करेंगे जिससे कि आपको अच्छे से marks achievement मिल सके ओकी end time devil जो मैंने आपको वीडियो में बताय हुआ है already कि किस तरी किस आपको smoothly study करना है उसको छोड़ना मत study continue करते हैं ओके so मिलते हैं next video में bye bye take care